Uh, now you may knock me down, but I'll get right back up again. 'Cause you know, I'm never giving up.
आस्था चिल्लाता बोलता है, क्या मैं पूरे एक दिन सोया? नोल्स बोलती है, हाँ तुम खर्राटे भी मार रहे थे। मिमोसा बोलती है, इससे पता चलता है कि तुमने कितनी ताकत से लड़े। क्लाउड्स बोलता है कि हमें भी लड़ना था, जैसे हम पहुंचे वो वहां से जा चुके थे। मिमोसा बोलती है, बट हमने तुम्हारा ख्याल रखा था। आस्था मिमोसा से हील करने के लिए शुक्रिया कहता है। मिमोसा बोलती है, मैंने इतना कुछ नहीं किया है, सबसे ज्यादा तो क्लाउड्स ने किया है, वो रात भर तुम्हारे लिए जगा भी था। क्लाउड्स बोलता है, तुम्हारी वजह से सारे बच्चे सेफ है, इसलिए तुम्हारा शुक्रिया। और जो नीगी था उसे मैजिक नाइट हेडक्वार्टर में ले गए हैं पूछताछ के लिए। मुझे तो लगता है वो बिल्कुल निर्दोष है, उसे eyes of the midnight sun के बारे में इतना कुछ नहीं पता है। मिमोसा बताती है कि उसको पछतावा है, इसलिए वो चाहता है कि चर्च की सेवा करे। आस्था बोलता है ये सब उसके लिए ठीक है। क्लाउड्स बोलता है आस्था तुमने अच्छा काम किया। यूनो क्लाउड्स की बात काटते हुए बोलता है अगर मैं होता तो उसे जाने ही नहीं देता। आस्था बोलता है अगली बार मेरे से नहीं बचेगा, मैं और ताकतवर बनूंगा और मैं तुम्हें हरा दूंगा फिर। यूनो बोलता है ये हो ही नहीं सकता, मैं तुमसे और ताकतवर बनूंगा। आस्था बोलता है मैं और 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 ज्यादा ताकतवर बनूंगा। यूनो बोलता है मैं उससे भी ज्यादा ताकतवर बनूंगा। ऐसे करते हुए दोनों लड़ने लगते हैं। जाते समय मिमोसा बोलती है कि सिस्टर अब बिल्कुल ठीक है और शायद गुश भी उसके साथ ही होगा अभी। गुश बोलता है मैं तुमसे मिलने आया हूँ बुढ़िया, तुम्हें तो पता ही नहीं है कि कब मरना चाहिए। सिस्टर बोलती है तुम्हें बात करने की तमीज नहीं है, दफा हो जा बहन के आशिक। गुश सिस्टर के पास जाता है और बोलता है मैं चाहूँ तो तुम्हें अभी मार सकता हूँ। सिस्टर बोलती है करके तो दिखाओ, क्रिमिनल दिमाग वाले बहन के आशिक। मरीज गुस्से मना करती है कि प्लीज ऐसे मत लड़ो। गुश बोलता है अगर तुम ऐसा ही चाहती हो तो ठीक है। गुश सिस्टर से बोलता है मरीज का ख्याल रखने के लिए शुक्रिया। सिस्टर बोलती है अच्छा हुआ तुम्हारे अंदर थोड़ा दिमाग आ गया। गुश बोलता है कि मैं खुश हूँ कि तुम जिंदा हो। गुश बोलता है एंजल मेरी सब तो तुम खुश होगी ना। अचानक से वहाँ पे आस्था आ जाता है और मरीज उसके हाथ पे जाके झूलने लगती है। ये देख के गुश पत्थर का बन जाता है। मरीज बोलती है मुझे तुम्हारी चिंता हो रही थी। आस्था बोलता है मैं इतनी आसानी से मरने वाला नहीं हूँ। आस्था सिस्टर से पूछता है अब आप कैसे हो। सिस्टर बोलती है आस्था तुम बहुत बहादुर हो, मैं तुम्हारे बारे में सिस्टर लिली को बताऊंगी। ये जानकर वो बहुत खुश होगी। आस्था ये सुन के खुश हो जाता है और बोलता है मैं जिस दिन विजार्ड किंग बनूंगा उससे मिलने जाऊंगा। तभी वहाँ पे नोएल्स आ जाती है और उससे चलने के लिए बोलती है। आस्था बोलता है अभी हमें कहीं और जाना है। आस्था रेबिका के यहाँ पे बहुत सारा खाना खा रहा होता है और बोलता है ये तो बहुत टेस्टी है। रेबिका बोलती है मैंने ये सब कुछ तुम्हारे लिए बनाया है। नोएल्स बोलती है ये क्या है, सच में लाजवाब है ये तो। आस्था के पीछे घुस बैठा होता है, वो बोलता है मैं इसे मार दूंगा। मरीज बोलती है बस भी करो भैया। आस्था रेबिका से बोलता है मुझे तो अभी भी बहुत भूख लग रही है। नोएल्स आस्था के बारे में सोच रही होती है और बोलती है कि लगता है लड़कों को खाना बनाने वाली लड़कियां ज्यादा पसंद है। तभी वहाँ पे मार्को आ जाता है और आस्था को उसका रोब दे देता है। नोएल्स बोलती है जब तुम पहनते हो उससे ज्यादा अब अच्छा लग रहा है। नोएल्स बोलती है आस्था तुम मेरे बिना कुछ भी नहीं हो। आस्था बोलता है तुम्हारे होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। रेबिका ये देख रही होती है और बोलती है कि ऐसा कोई जिससे हम लड़ सकें।
और आस्था के पास आती है और उसके गाल पे एक किस करती है। ये देख के नोल्स का मुंह खुला रह जाता है। रेबिका बोलती है माफ करना मगर फर्स्ट किस मेरी है, तुमने मार्को और लूका को बचाया इसके लिए शुक्रिया। आस्था बहुत खुश होता है, बोलता है ओहो कोई बात नहीं। ये सब देखने के बाद नोल्स के होश उड़ जाते हैं। वो बोलती है ये ये क्या हो रहा है और जोर से चिल्लाने लगती है। मैग्मा बोलता है तुम सभी की रिकवरी होने के बाद, और एक अजीब सी खाने के डिश का नाम लेता है टोटा पीस। वेनेसा बोलती है आज से शायद पहले ये कभी नहीं किया। लक बोलता है शायद हमें पहले लड़ना पड़ेगा। फिनरल नोल्स से खाने के लिए बोलता है। नोल्स बोलती है मैं एक रॉयल हूँ। मैग्मा चिल्लाते हुए बोलता है तुम्हें आए या ना आए तुम्हें करना ही होगा। और कैप्टन यामी इसके जज बनेंगे। कैप्टन यामी बोलते हैं तुम्हारी बकबक खत्म हुई हो तो चलो शुरू करते हैं। नोल्स एक बाइट खाती है और बोलती है इससे तो मेरा मुंह सूख गया। जैसे ही लक खाने के लिए उठाता है उसका पेट फूल जाता है। लक बोलता है मैंने तो कुछ खाया भी नहीं अभी। कैप्टन यामी फिनरल से बोलते हैं नालायक स्पाटियल मैजिक का यूज करना बंद कर। फिनरल बोलता है कोई लड़की खिला पाएगी तो ही मैं खा पाऊंगा। मैग्मा अपने फ्लेम मैजिक से उसे जला देता है और जैसे ही वो खाने के लिए आगे बढ़ता है उसके मुंह में से धुआं निकलने लगता है। आज तो बहुत जल्दी जल्दी ठूस ठूस के खा रहा होता है और बोलता है कि अभी तक मेरा पेट नहीं भरा। अचानक से खाने के अंदर से गोरजा निकलता है। आस्था ये देख के शौक हो जाता है। गोरजा आस्था से हाय बोलता है। कैप्टन यामी बोलते हैं पागलपंती मत करो, निकलो बाहर। गुश बोलता है इससे अच्छा तो मैं अपनी बहन से मिले आता। कैप्टन बोलते हैं तुम दोनों भी बाहर। नोएल्स पानी का गिलास लेती है और गिर जाती है। वेनेसा नोएल्स भी आउट हो जाते हैं। कैप्टन बोलते हैं इसका मतलब आस्था चार भी बचे हैं बस। मैग्मा उन दोनों के पीछे आ जाता है और बोलता है तुम दोनों ही बच्चे अपनी जी जान लगा दो। आस्था और चार भी जल्दी जल्दी खाने लगते हैं जीतने के लिए। आस्था बोलता है बिना जादू के मैं तुमसे जीत के दिखाऊंगा और पूरी प्लेट उठा लेता है। कैप्टन रिजल्ट बताते हैं और बोलते हैं चारवी पेपिसन जीत गई। चारवी आस्था से बोलती है अभी तुम बच्चे हो। अचानक से एक उल्लू लेटर लेके आ जाता है। कैप्टन उस लेटर को पढ़ के बताते हैं। कैप्टन बताते हैं कि कल एक मीटिंग होने वाली जिसमें कैप्टन के साथ आस्था को भी जाना है। मार्क्स विजार्ड किंग से बोलता है कल के लिए मैंने एक कॉन्फ्रेंस रख ली है। विजार्ड किंग बोलते हैं तुमने अच्छा काम किया, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि हम में से कोई एक गद्दार है जो eyes of the midnight sun के लिए काम कर रहा है। मार्क्स कैप्टन यामी और आस्था का वेलकम करता है। आस्था उससे पूछता है आप कौन हो? मार्क्स बोलता है हम पहली बार मिल रहे हैं। कैप्टन यामी बोलते हैं मशरूम हेड। मार्क्स बोलता है हाँ यही है। उसके बाद चिल्लाते हुए बोलता है नहीं नहीं मेरा नाम मार्क्स है और मैं विजार्ड किंग का एडवाइजर हूँ। आस्था बोलता है ये तो तुम कमाल हो मशरूम हेड। मार्क्स बोलता है ये बड़ा मेहनत का काम है मगर मेरा नाम मशरूम हेड नहीं मार्क्स है। कैप्टन यामी बोलते हैं मीटिंग कितनी देर में? मार्क्स बोलता है उसमें थोड़ा टाइम है और आस्था तुम मेरे साथ चलोगे। मार्क्स बोलता है मैंने तुम्हारी बहुत सारी बहादुरी की बातें सुनी है, विजार्ड किंग की तरफ से दस स्टार तो तुम्हारे लिए पक्का है। आस्था ये सुन के बहुत खुश हो जाता है। फिर पूछता है ये जगह कौन सी है? मार्क्स बोलता है रॉयल कैपिटल की जेल है, इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है और यहाँ पे तुम्हारे लिए एक इम्पोर्टेंट काम है। आस्था बोलता है क्या इम्पोर्टेंट काम? मार्क्स बोलता है तुम्हें तो पता ही है अभी रॉयल कैपिटल पे हमला हुआ था, वो हमसे एक कदम आगे थे इसलिए हमें शक है कि कैप्टन में से कोई गद्दार है और विजार्ड किंग को यकीन है कि तुम्हारा एंटी मैजिक शॉट उस जादू को काटेगा। जैसी आस्था अंदर घुसता है वहाँ पे विजार्ड किंग खड़े होते हैं। विजार्ड किंग बोलते हैं आस्था तुम्हारा वेलकम है। आस्था बोलता है विजार्ड किंग आपसे मिलके बहुत खुशी हुई और वो बहुत खुश होता है। विजार्ड किंग बोलते हैं तुम थर्ड आइज से मिले थे, मुझे बताओ उनके पास कौन कौन सा जादू था। विजार्ड किंग बोलते हैं क्या कॉपी मैजिक?
फायर स्पिरिट और शौक हो जाते हैं ये सब सुन के। विजार्ड किंग बोलते हैं मुझे भी ये सब देखना था। अचानक से बीच में मार्क्स आ जाता है और विजार्ड किंग बोलते हैं सॉरी सॉरी मुझे माफ कर दो। विजार्ड किंग आस्था से बोलते हैं चलो फिर इसे शुरू करते हैं। आस्था अपने पूरे जोश से बोलता है जैसा आप चाहो विजार्ड किंग। कैथरीन कहती है कुछ भी ट्राई करना बेकार है, हम कुछ नहीं बताएंगे। दूसरा वाला मेंबर बोलता है इसके पास तो एंटी मैजिक वाली स्वॉर्ड है, ये तो सब कुछ पता लगा लेगा। आस्था डरावनी हंसी के साथ आगे बढ़ता है, वो देख के सभी लोग डरने लगते हैं। आस्था उनके हेड पे टच करता है जिनसे उनका जादू निकल जाता है। फिर मार्क्स अपना मैजिक करता है और बोलता है अब याददाश्त से मैं उनके जवाब निकाल सकता हूँ शायद। मार्क्स उन दोनों से बोलता है जैसा मैं बोलूंगा वैसा ही जवाब देना। वो बोलते हैं यस। सभी कैप्टन लोग एक जगह पे बैठे होते हैं और मीटिंग का इंतजार कर रहे होते हैं। पर्पल ऑर्केस्ट्रा के कैप्टन बोलते हैं चार चार लोगों के होने के बाद भी सभी लोग भाग गए। जैक बोलता है वो बहुत ताकतवर थे। कैप्टन यामी अपनी तलवार को साफ करते हुए बोलते हैं ये मेरी कटाना बहुत टाइम तक चलेगी और इसका ईएमआई भी लंबा है। पर्पल और ग्रीन के कैप्टन यामी का मजाक उड़ाने लगते हैं और बोलते हैं पहले भी तुम्हारी तलवार टूट गई थी ना, इसमें क्या है। कैप्टन यामी बोलते हैं मेरे पास काफी स्टार है। जैक बोलता है वो जो स्टार नेगेटिव में है उस पर तुम गर्व कर रहे हो। नोजेल बोलता है परेशान करना बंद करो, हमें किसानों की बात नहीं सुननी। कैप्टन यामी बोलते हैं क्या तुम भी बढ़ना चाहते हो। शार्लोट बोलती है पागल लोग कितना शोर मचा रहे हैं और मन में सोच रही होती है मैं यामी के बगल में क्यों हूँ। रेल बोलता है यहाँ पे ये सब कुछ इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे कैप्टन फलगोरियन नहीं है, शायद मुझे कुछ करना चाहिए। रेल कैप्टन फलगोरियन जैसा फेस बना लेते हैं और बोलते हैं ये है फलगोरियन का एक्सप्रेशन। जैक और नोजल देख रहे होते हैं और बोलते हैं ये क्या कर रहे हो। दोनों बहुत गुस्से में होते हैं और बोलते हैं इतने जवान कैप्टन होने के बावजूद तुम ऐसे करोगे, तुमको ज्यादा ही ऊपर चढ़ रहे हो। अचानक से कैप्टन यामी रेल के सिर पे हाथ रखते हुए बोलते हैं तुम बड़े मजाकिया हो। तभी वहाँ पे वैंगैंग्स भी आ जाता है। कैप्टन बोलते हैं कि तुम इतना लेट कैसे हो गए। पर्पल और केस के कैप्टन बोलते हैं इतने सारे स्टार पाने का राज क्या है भाई, आखिर तुम्हारे स्क्वाड को सबसे ज्यादा स्टार मिले हैं, ये कैसे हो सकता है। वैंगैंग्स बोलते हैं सभी मेंबर मेहनत करते हैं बहुत। वैंगैंग्स पूछते हैं तुम्हारे पास इतने सारे पैसे कहाँ से आए, इसका क्या राज है। पर्पल ऑर्केस के कैप्टन बोलते हैं कि एक सीक्रेट है। कैप्टन पर्पल ऑर्केस के कैप्टन से बोलते हैं तुम कितने अजीब तरीके से बोलते हो और तुम देखते भी अजीब तरीके से हो। नोजल वैंगैंग से बोलता है सेरेमनी के टाइम भी तुम वहाँ पर नहीं थे और जब किंगडम पे अटैक हुआ था तब भी तुम वहाँ पर नहीं थे, फिर से कोई जरूरी काम था क्या। कैप्टन यामी बोलते हैं मैं जुआ खेल रहा था और पैसे हार गया था, सॉरी। नोजल बोलता है तुमसे किसने पूछा, और फिर से बहस स्टार्ट हो जाती है। रेल ये देख के सोच रहा होता है फिर से ये हो रहा है, मुझे कुछ करना चाहिए। रेल नोजल की तरह बाल बना रहा होता है। नोजल बोलता है अगर तुमने मेरी नकल निकालने की कोशिश की तो याद रखना बेटा मैं क्या करूंगा। कैप्टन यामी रेल के सिर पे हाथ रखते हैं और बोलते हैं तुम सच में मजाकिया हो। फिर यामी वैंगैंग बोलते हैं कि मेरा मतलब है लाइट मैजिक तुम यूज नहीं करते हो ना। वैंगैंग बोलता है हाँ, और सभी लोग शक करने लगते हैं। रेल बोलता है फिर से हो रहा है और ये बोलता है कि ये कैप्टन यामी का एक्सप्रेशन है। एकदम से कैप्टन गुस्से में बोलते हैं चुप बैठ बेवकूफ, मेरे को इनके जैसा मत समझियो। रेल सोच रहा होता है अभी तो ये हंस रहे थे अब चढ़ गए। कैप्टन यामी पेकॉक की कैपिटल दौलती से बोलते हैं क्या तुम यहीं पे सोती रहोगी बस। कैप्टन यामी बोलते हैं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एकदम से वो खड़े हो जाते हैं।
जूलियस ने हमें यहाँ पे बुलाया था, वो कहाँ है? मतलब विजार्ड किंग। ऐसा तो नहीं कि वो बूढ़ा भूल गया हो। सभी लोग बोलते हैं हाँ ये हो भी सकता है। तभी अपने मैजिक से वहाँ पे मार्क्स आ जाता है और बोलता है देरी के लिए माफ करना, सभी तैयारी हो चुकी है, सभी लोग कॉन्फ्रेंस रूम में पहुंची है। कैप्टन यामी गुस्से में मार्क्स को देख रहे होते हैं और बोलते हैं अच्छा तुम हो। सभी कैप्टन क्रूअर किंगडम की जेल के अंदर आ जाते हैं। कैप्टन यामी आस्था से बोलते हैं तुम बहुत मेहनत कर रहे हो। आस्था बहुत शांत होता है, बोलता है यस सर। वेंगेंग विजार्ड किंग से पूछता है यहाँ बुलाने की वजह क्या है। चार्लोट बोलती है ये तो eyes of the midnight sun के लोग हैं, क्या कुछ पता चला है? विजार्ड किंग बोलते हैं हाँ, मार्क्स और आस्था की वजह से कुछ पता चला है कि तुम में से कोई एक गद्दार है जो eyes of the midnight sun के लिए काम करता है। तो ये एपिसोड होता है यहीं पे समाप्त। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like कमेंट जरूर करना। तो फिर मिलते हैं कल एक नए एपिसोड के साथ। Good bye and take care.
ゴジータだ。